नमस्कार साथियों, आपका एक्जाम यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है दोस्तो इस वीडियो में हम MPGK के प्रीवियस एर एक्जाम में जो भी कॉस्चन आय हुए हैं वहें डिस्कस करेंगे क्योंकि ऐसा देखा गया है कि प्रीवियस एर कॉस्चन से हर बार 3-4 कॉस्चन रिपीट होते हैं और इस से आपको अपनी तयारी का एक लेबिल भी पता चल जाएगा तो चलिए बिनादेरी की शुरू करते हैं यदि आप चैनल पर पहली बार हों तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि इस से पहले बाले वीडियो में हमने 27 पेश कंप्रीट कर लिए थे इस पीडियेप की और 27 पेश के माध्य हम से लगभा 500 कॉस्चन कंप्रीट हो गए थे तो यहां हम 28 में पेश से यहां पर आज कंटिन्यू करेंगे तो आज का जो first question है कि कौन सा परुसकार हिंदुस्तानी सास्त्री संगीत के छेतर में मद्परदे सरकार दौर अपरदान किया जाता है तो इसका जो right answer है option d तांसन परुसकार और तांसन परुसकार की शुरुवाद कब से माने जाती है नेश्ट कोश्चन है कि छेत्रफल की द्रश्टी से मद्य प्रदेश भारत का कौन सा राज्य है तो छेत्रफल की द्रश्टी से मद्य प्रदेश भारत का दूसरा सबसे बड़ा राज्य है कौन सा है दूसरा सबसे बड़ा राज्य है और मद्धे प्रदेश का छेतर फल केतना है? 9.38, केतना है? 9.38% या मद्धे प्रदेश का कुल छेतर फल है? Next question देखने हैं, और सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? छेतर फल की दरिश्टी से, राजस्थान उसके बाद मद्धे प्रदेश Next question क्या है? Next question है कि खालिस्थान इलाहाबाद के सबसे बड़े अलफ्रेट पार का नाम बदल कर सुतंतरता सेनान की नाम पर किया गया है तो चंदर सेखर आजात की नाम पर किया गया है अल्फरेट पार का नाम बदल कर किस की नाम पर किया गया है चंदर सेखर आजात की नाम पर नेश्ट कॉस्चन देखंगे नेश्ट कॉस्चन क्या है कि इन बांदों में से कौन सा बांद बेदबान नदी पर नहीं बनाय गया है, तो इन बांदों में से कौन सा जो डैम है या बेदबान नदी पर नहीं बनाय गया है, तो जो राणा प्रताफ सागरबान है, या कहां पर बनाय गया है, या चंबल नदी पर बनाय गया है, कहां पर बनाय गया है, कि भारत में किस राज्य से सम्मीधान सभा के लिए चुने गए थे नेष्ट कोच्टन देखेंगी next question है कि सांची के स्थूप को मूल रूप से किस के द्वारा बनाए गया था तो जो सांची के स्थूप है यह मूल रूप से असूप के द्वारा बनाए गया थे किस के द्वारा बनाए गया थे असूप के द्वारा और साची के स्थूप राइस एंजले में इस्थेत हैं कहां पर हैं साची के स्थूप राइस एंजले में इस्थेत हैं और साची के स्थूप को यूनिस्को की विस्थो धरो अरसूची में बरस 1989 में सामिल किया गया था next question है कि खालिस्थान मद्य प्रदेश का राज की फल है तो आम यह मद्य प्रदेश का राज की फल है और आम का बोटनी कलने में क्या है Magnifera Indica यह आम का बोटनी कलने में बानस पतिक नाम है next question है कि केंदरी एकरसी अभियांत्र की संस्थान कहां पर इस्थे थे केंदरी एकरसी अभियांत्र की संस्थान यह भूपाल में और आ है next question देखंगे कि कि मद्य प्रदेश का एक मात्र सिंदी समाचार पत्र है कौन सा है तो मद्य प्रदेश का एक मात्र सिंधी समाचार पत्र फर्ज है कौन सा फर्च या मद्य प्रदेश का एक मात्र सिंधी समाचार पत्र है Next question देखंगे कि पिरसिद बाग गुफाए मद्य प्रदेश के किस जिले में इस्थे थे तो पिरसिद बाग गुफाए है कि अब मद्य प्रदेश के किस जिले में है तो बाग गुपाएं मद्यप्रदेस के धारजले में इस्थे थे, कहाँ पर इस्थे थे थे, बाग गुपाएं धारजले में नेश्ट कॉश्चन देखंगे, नेश्ट कॉश्चन है कि नेहरू इस्टेडियम कहां इस्टेडियम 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 Next question देखंगे, कि मद्यप्रदेश की किस नदी पर बर्गी बाँए स्थे थे थे, तो मद्यप्रदेश की जो नरम्द्धनदी है इस पर बर्गी बाँए स्थे थे लेकिन जो कौम जन जाती है या मद्य प्रदेश से सम्मंधत नहीं है नेश्ट कॉस्चन है कि 2011 की जन गड़ना के नुसर मद्य प्रदेश की साक्छर्थ अधर कितनी है तो 2011 की जन गड़ना के नुसर मद्य प्रदेश की जो साक्छर्थ अधर कितनी है 69.32% है कितनी है 69.32% यह मद्य प्रदेश की कुल साक्षर्ट अधर है 2011 की जनगरना के नुसर लेकिन यह option में नहीं है इसलिए इसका जो right answer हो जाएगा option भी हो जाएगा next question देखंगे next question है कि मद्य प्रदेश में 3 cents हमार हो है किस महीने में आयुजित किया जाता है तो मद्य प्रदेश में जो 3 cents हमार हो है यह किस महीने आयुजित किया जाता है तो इसका जो आयुजित है प्रतिवर्स दिसंबर माहे में किया जाता है next question देखंगे कि गाथा जल परपात मद्य प्रदेश की किस जले में इस्तित है जो गाथा जल पर पाथ है या मद्द प्रदिस की पन्ना जले में इस्तित है कहां पर इस्तित है गाथा जल पर पाथ पन्ना जले में next question क्या है कि भारत में सबसे पुरानी पत्थर सा रचना कौन सी है तो भारत में सबसे पुरानी पत्थर सा रचना कौन सी है सांची का इस्तूप है कौन सी सांची का इस्तूप है कहां पर इस्तित हैं तो है रायसें जले में इस्तित हैं Next question है कि मद्धत प्रदिस का राज की ये पक्छी कौन सा है तो आप सभी को पता होगा कि मद्धत प्रदिस का जो राज की ये पक्छी है दूढराज है कौन सा दूढराज इसे हम इंडियन प्रदाइज फ्लाइ कैचर भी कहते हैं नेश्ट कॉश्चन देखंगे कि चचाई जल परपात मद्द प्रदेश के किस जिले में इस्थे थै तो जो चचाई जल परपात है या मद्द प्रदेश के किस जिले में इस्थे थै तो रीवा में इस्थे थै किस जिले में इस्थे थै रीवा जिले में इस्थे थै कौन से जल परपात चचाई जल परपात नेश्ट कोश्चन देखंगे नेश्ट कोश्चन है कि इन दौर में खाली स्थान किरकेट इस्टेडियम को पूर्व में महरानी उसराजी ट्रस्ट किरकेट इस्टेडियम की नाम से जाना जाता था तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन भ और दखिंगे लेश्ट कोशिए कि नर्मियम्दा ओदी की सबसे वड़ी सायक नदी कौनसी हे दिए तौन नदी की सबसे बड़ी साहक नदी तवा नदी का नदी charging को नर्मियम्दधा के ah स्टापती नदी का उध्यंत स्थान कौन सा है तो मुल्ताई बेतुल से तापती नदी नेस्ट कोषटन की भारति Parliament याथाundert प्रवंधन संस्थान के जिले में स्थान तो भारती परेट नियात्र प्रभंदन संस्थान है या मद्यप्रदिस की ग्वालियर जिले में इस्थे थे कहां पर इस्थे थे ग्वालियर जिले में नेश्ट कोश्चन देखंगे निमाण उत्साओ का आनन्द किस नदी के टट पर लिया जाता है तो निमाण उत्साओ प्रतिवर्स किस नदी के टट पर आउजित होता है तो यह नर्मिदन नदी के टट पर इसका आउजिन किया जाता है next question देखें कि गौलियर के लिए में गुजरी महल किसके द्वारा बनवाय गया था तो गौलियर के लिए में जो गुजरी महल है इसका निर्मण राजा मान सिंग तोमर के द्वारा किसके द्वारा कराय गया था गुजरी महल कहा निरमन राजा मान सिंग तूमर के द्वारा और गुजरी महल कहा पर इस्तित है तो यहां ग्वालीयर किले में इस्तित है नेश्ट कॉस्चन क्या है नेश्ट कॉस्चन है कि कभी लेखक एवं पत्रकार खाली स्थान को हिंदी में उनके कारे हम्तरंगणी के लिए पहले साहत तकादिंपरुसकार सम्मानत किया गया था नेश्ट कॉस्चन क्या है कि भारती रेलवे के पश्चिम मध्रेलवे का मुख्याला कहां पर है तो भारती रेलवे के पश्चिम मध्रेलवे या पश्चिम के अंदरी ये छेतर का मुख्याला कहां पर है तो जवलपुर में है कहां पर जवलपुर में इसे हम पश्चिम मध्रेलवे भी कहते हैं तो कहां पर है पच्चम मद्रेलवे का मुख्याल है जबलपुर में है नेस्ट कॉस्चन है कि निमाण का पेरिस किसे कहा जाता है यह काफी इंपोर्टेंट कॉस्चन है कई बार पूछा गया है कि निमाण का पेरिस किसे कहा जाता है तो बड़बानी को निमाण का पेरिस कहा पर है तो है जबलपुर में है कहां पर जबलपुर में और राजा भोज अंतराश्टी हवाइड़ कहां पर है भोपाल में है नेश्ट कॉश्चन देखंगे नेश्ट कॉश्चन क्या है कि हिंडो लमहल कहां पर इस्थे थे तो जो हिंडो लमहल है या मांडू में इस्ते थे कहाँ पर है हिंडो लमहल मांडू में इस्ते थे और मांडू कहाँ पर इस्ते थे तो मांडू धार्ज लेके अंतरगत आता है और मांडू को आनंद की नगरी या City of Joy भी कहते हैं नेश्ट कॉस्चन देखंगे कि जन संख्या की दरश्टी कौन से मध्य प्रदेश का भारत में कौन सा राज है तो जन संख्या की दरश्टी से मध्य प्रदेश भारत का पांचमा राज्य है कौन सा राज्य है जन संख्या की दरश्टी से मध्य प्रदेश भारत का पांचमा बड़ा राज्य है, नेश्ट कॉस्चन देखंगे, नेश्ट कॉस्चन है कि 2011 की जनगणना के नुमसार, मद्य प्रदेश की भोगोलिक छेत्र का कितने प्रतिसद बन छेत्र है, तो इसका जुराइट आंसर है, ऑप्सन भी है, 30.72% पर बनों का विस्तार है, मद्य प्रदेश का उच्चनियाला कहा पर इस्थे थे तो जबलपुर में मद्य प्रदेश का उच्चनियाला इस्थे थे, इसके लावा ग्वालियर इवं इन दौर में मद्य प्रदेश उच्चनियाले की दो खंड़ पीट इस्थे थे और भोपाल में एक नई खंड़ पीट प्रस्तावे है नेश्ट कोश्चन है कि निमलिखित पुरुसकारों में से किसके प्राप्त करता को मद्यप्रदेश सरकार द्वारा उच्चितम नगत पुरुसकार दिया जाता है तो इसका जो राइट आंसर है महत्मा गांधी पुरुसकार महत्मा गांधी पुरुसकार जो प्राप्त करत अब्यक्ति रहता है उसे सबसे अधेक उच्छे तम नगत प्रुषकार दिया जाता है मद्यप्रदेश सरकार के द्वारा नेश्ट कॉश्चन देखंगे कि सरदार सरुवर्बान किस नदीपर बनाये गया है तो आप सबी को पता हुगा कि सरदार सरुवर्बान गुजरात में नर्मिदा नदीपर बनाये गया है किस नदीपर नर्मिदा नदीपर नेश्ट कॉश्चन देखंगे कि निमलखत में से कौन सा अंतराष्टी एक किरकेट इस्टेडियम मद्यप्रदेश में नहीं है तो जो बाराबती इस्टेडियम है मद्रप्रदेस में नहीं है जबकि नेहरू इस्टेडियम कहां पर है तो यह इंदौर में है रूप सिंग इस्टेडियम कहां पर है ग्वालियर में इस्टेथ है होल करके इस्टेडियम कहां पर है तो यह इंदौर में है नेश्ट कॉश्चन देखंगे नेश्ट कॉश्चन है कि लक्षिमी वाई राष्टी सारी रेक सिक्षा विश्वुद्याला कहां पर है तो लक्षिमी वाई राष्टी सारी रेक सिक्षा विश्वुद्याला या कहां पर है तो या गौलियर में है और गौलियर में है Next question देखंगे Next question क्या है कि एकबाल परुसकार खाली स्थान में रचनात्मक लेखन का संबान करने के लिए मद्ध्य प्रदेश सरकार द्वारा प्रदान किया जाता है तो एकबाल परुसकार किस छेतर में प्रदान किया जाता है तो उर्दू साहते के छेतर में प्रदान किया जाता है कौन सा परुसकार? एकबाल परुसकार नेश्ट कॉस्चन देखंगे नेश्ट कॉस्चन एक खाली स्थान नाखून कला यह nail painting यह nail art एवं नाखुन painting के लिए प्रिसिद्ध है एवं इसी में इनका patent भी है तो इसका right answer क्या है option एह बाजित खान बाजित खान यह nail art के लिए जाने जाते हैं और इनका इनके पास patent भी है next question देखंगे next question है कि मद्यप्रदेश में सबसे कम मेले किस जिले में आउजित होते हैं तो मद्यप्रदेश में सबसे कम मेले होसंगाबाद जिले में होता है नेश्ट कोश्चन देखेंगे नेश्ट कोश्चन है कि अमजद अली खान एक भारती सास्त्री संगीतकार थे जो क्या बजाते थे तो अमजद अली खान का सम्मन किस से है तो यह सरूद बादक थे क्या थे अमजद अली खान सरूद बादक नेस्ट कॉस्चन है कि केप्टी मद्द प्रदेश के किस जले में इस्थे थे तो जो केप्टी जल परपात है या मद्द प्रदेश के रीवा जले में इस्थे थे किस जले में इस्थे थे केप्टी जल परपात रीवा जले में इस्थे थे केप्टी जल परपात रीवा जले म स्थे थे नेश्ट कॉस्चन देखंगए देखंगे मुक्थ नियंठर सभी दा मद्यप्रते इंदर कि बहुत पर सागर में शमाहथ होती ऐ next question देखे, next question क्या है कि निमलिकत मेंसे किस में निमलिकत मेंसे किस में मद्यप्रदीसरकार दवारा कालीदास प्रवसकार परदान किया जाता है next question देखे, बा भारती सूचना प्रद््ध्ध्य हम एक rolled scope प्रवंद संस्थान मद्य प्रदेश के किस जिले में इस्थे थे तो ये ग्वालियर जिले में इस्थे थे कहां परिस्थे थे भारती सूजन प्रद्यों की इवन प्रवंद संस्थान मद्य प्रदेश के ग्वालियर जिले में इस्थे थे नेस्ट कोश्चन देखंगे तो इसका जो राइट आंसर है, ऑप्सन है भोपाल में हुई, यह रासाने का अब्दा थी, यह विस्व में सबसे बड़ी ओद्यू का अब्दा मानी जाती है, और यह भोपाल गेस तरास्ती का अब हुई थी, दो से तीन दिसंबर 1984 को, जहरीली गेस कौन सी, मिक गेस, इसे हम नर्मेंदाकों मद्यप्रदेश की जीवन रेखा या लाइफ लाइफ लाइन कहते हैं, नेस्ट कोश्चन है कि निमलेखत घरानों में से कौन सा घराना मद्यप्रदेश से नहीं जुड़ा है, तो निमलेखत घरानों में से कौन सा घराना है, मद्यप्रदेश से सम्मंदित तो इसका जो right answer option D सांची में कुंभे में लेका आयोजन नहीं होता है जबकि उज्यन में होता है, नासिक में होता है और प्रियाग राजमें होता है उज्यन में कब हुआ था? 2016 में हुआ था और अब 2018 में होगा नेश्ट कॉस्चन देखें कि निमार उत्साव कार्थिक महीने के किसकी रात को आउजित किया जाता है तो इसका राइट आंसर ऑप्सन सी हो जाएगा नेश्ट कॉस्चन देखेंगे नेश्ट कॉस्चन कहें कि मध्य प्रदेश की सबसे लंबी नदी कॉन सी है तो नर्मदा नदी होगे और इसकी लंबाई कितनी है तेरा राइट आंसर ऑप्सन है बारत दिसामने, शेतर फल घ्रिट फल मध्य प्र देश में सत्यत है भारत के कुल बंच्छेत्र का 12.30% छेत्रफल मद्द प्रदेश में इस्थित है नेस्ट कॉस्चन देखंगे कि खाली स्थान उपनाम टाइगर पटोदी भारती किर्केट टीम के पूर्व कप्तान थे इसका राइट आंसर क्या है मनसूर अली खान मनसूर अली खान को इनका उपनाम क्या था टाइगर पटोदी और भारती किर्केट टीम के पूर्व कप्तान रह चुके हैं नेश्ट कॉस्चन देखंगे कि भारती प्रद्यों की संस्थान या इंडियन इंस्थीट आप टेकनलोजी और इंडियन इंस्थीट आप मेनेजमेंट यह दोनों ही संस्थान मद्यप्रदिस की कहां पर इस्ते थे तो इंडियन इंस्थीट आप टेकनलोजी और इंडियन 296 तो इसे भी आप लोग याद रखे और इह दोनों ही संस्थान इंदोर में स्थे थैं नेश्ट कॉस्चन देखंगे कि मद्यप्रदेश में सबसे अधिक मेले का यूजन कहां पर होता है तो उजसांग वाद में सबसे कम मेलों का यूजन होता है नेस्ट है कि मद्य प्रदेश का सबसे लंबा राजमार कौन सा है तो इसे आप लोग करेंट के साथ अपडेट कर लीजिए करेंट में है चेंज हो गए है निसनल हाईवे नेस्ट कॉस्चन देखंगे कि चंबल नदी पर बनाए गए चारो बांध हो में से बनाए गए पहला बांध कौन सा था तो चंबल नदी पर बनाए गए चार बांध हो में से सबसे पहला बांध कौन सा था गांधी सागर बांध था और यह कहां पर इस्ते थे थे तो यह मंद सौरजले में है, next question देखंगे कि तुलसी परुसकर खाली स्थान के छेतर में उत्करष्ट उपलब्धी के लिए मद्यप्रदेस सरकार दोरा प्रदान किया जाने वाला परुसकार है, तो तुलसी परुसकर मद्यप्रदेस सरकार दोरा कला के छेतर में प्रदान किया जाता है, नेस्ट कॉस्चन है, खाली स्थान को मद्ध प्रदेश के समला के रूप में जाना जाता है, किसे सिप पुरी को मद्ध प्रदेश के समला के रूप में जाना जाता है, इसलिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, नेस्ट कॉस्चन देखंगे, कि ओज्यनी और माहसमती खा Question देखेंगे कि सुनील केवट का संबन्द किस छेहलत का स्मस्वापन का संबन्द किस खेल से हैं तो यह Cam бег 않 mend क्यरतियों किता में भाग लेते हैं कौन सुनील केवटam Next question है कि रानी दुर्गवती संग्रहाला कहां पर सते थे ते तो रामन कला संग्रहाला है यह कहां पर इ funktion किस जले में आता है तो और निवाड जिले में आता है नेज्ट कोश्चोन देखेंगे धर ने कमें च्छाम कुशन की यह ले मोजन तो जो फीनिन ऑ two-dayاتEl मंडेला जले में इस्थे थे, कहां पर इस्थे थे, फैन बनने जी और भ्यारण मंडेला जले में है नेस्ट कॉस्चन देखंगे नेस्ट कॉस्चन क्या है कि गजरत महुत्साव कायुजन कहां पर होता है तो गजरत महुत्साव कायुजन कहां पर होता है तो गुना जले में होता है इस कायुजन कहां पर गुना जले में है की नाम से प्रशिद है तो यह उर्जाभवन की नाम से जाना जाता है दूत है उर्जाभवन के नाम से नाम से नेश्ट सॉच्चन देखेंगे नेस्ट कॉश्चन意 की निम्न मैं से कौन सा नंगर राष्ट की राजमार की थी पर इस्थित नहीं है तो इसे वह रिल्ड कॉश्चन हो गया इसे आप लोग प्रण के साथ अपडेट कर लीजिए next question है कि कौन सा सहर मद्य प्रदेश की मेगनीज राजधानी की रूप में जाना जाता है तो जो बाला घाट सहर है कौन सा सहर बाला घाट सहर या मद्य प्रदेश की मेगनीज राजधानी की रूप में प्रिसद्द है कौन सा सहर बाला घाट सहर है क्योंकि बालागाट जले से ही जो भरवे लीखदान है वहां से सबसे अधिक मेगनीज का उत्पादन होता है जब कि मलाच खंड कहां से सबसे अधिक कोपर या तामी का उत्पादन होता है नेश्ट कोशन देखने कि मद्य प्रदेश में सरव प्रथम मसाला पार्क कहां स्थापित किया गया है तो मद्य प्रदेश में सरव प्रथम जो मसाला पार्क है चिंदबाडा जले में स्थापित किया गया है कहां पर स्थापित किया गया है चिंदबाडा जले में next है कि मंद्देप्रदेश के प्रत्म लोकायोक थे पीज़ दिखचित थे कौन थे पीज़े दिखचित? दोस्तो यहां मैं प्रयास करता हूँ कि कम से कम समय में ज़ाद से जादा कॉच्चन को कवर कर आ सकूं इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड हूँ आप तक उनका भी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके नेश्ट कॉश्चन देखंगे नेश्ट कॉश्चन है कि इंक्याउन मजला आगर मालवा किस बर्स बनाए गया था तो इंक्याउन मजला कौन सा आगर मालवा इसे कब बनाए गया था तो इसे सूल अगस्त 2013 को बनाए गया था कब बनाए गया था सूल अगस्त 2013 को और बाउन मजला कौन सा है तो निवाड़ी नेस्ट कॉस्चन देखंगे, नेस्ट कॉस्चन है कि मद्य प्रदेश कि कौन से जिले में राम लीला मेले का आउजन किया जाता है, तो मद्य प्रदेश के कि जिले में राम लीला मेले का आउजन किया जाता है, तो गौलियर जिले में राम लीला मेले का आउजन किया जाता है नेस्ट कॉश्चन देखंगे कि लहंगी नरत है कौन सी आदिवासी जन्जाती के नरत है तो जो लहंगी नरत है यह सहरिया जन्जाती के नरत है और आपको बता दो कि मद्यप्रदेश की तीन सबसे प्रमुक जन्जाती कौन कौन सी बेगा भारिया और सहरिया यह तीन ऐसी ज ितंचते की गई थी तैन्सेन परुसकार किस इस्थापत हुआ था था तो तूंसेन परुसकार किस इस्थापत हुआ था थो इसकी जोогодते, 200 cm से अधिक बारिस होती है Next question देखेंगे Next question क्या है कि निम्न मैं से कौन से सहर पश्य मध्धरेलवे का मुख्याला है तो जवलपूर पश्य मध्धरेलवे का मुख्याला है कौन से जवलपूर Next question की पांड़ा गोफा एक पिरसिद परेट अनिस्थल कहां पर इस्थित थे जो पंड़ गोफाए हैं या कहां पर इस्थित थे तो यह पचमड़ी में स्थित थे कहां पर पचमड़ी में Next question देखेंगे कि निम्न मैंसे कौन से राज है मैं सबसे अधेक अनुसुची जंजाती कि लोग निवास करते हैं किस राज में सबसे देख अनुसूची जन जाती है एस्टी जन संख्या नवास करती है तो 2011 की जिन गड़ना की नुसार तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी है मद्यप्रदेश में मद्यप्रदेश में टोटल कितनी पॉपूलेशन है एस्टी की तो 21.1% जन संख्या है उत्तर प्रदेश मद्यप्रदेश और बिहार की जो संक्त परियोजना है कौन सी बानसागर परियोजना और एक किस नदी पर संचाले थे तो या सोन नदी पर संचाले थे कहां पर इस्थे थे या सहिडोल के देवलोद नामक ग्राम में इस्थे थे कौन सी परियोजना बान आंसर ऑप्सन भी है, 6 अप्रेल 2013 को बिकास दिवस का विजन किया गया था नेश्ट कॉश्चन देखेंगे, नेश्ट कॉश्चन है कि संग मरमर किस जले में पाई जाता है तो आप सबी को पुता हूँ कि जवलपुर में नेश्ट कॉश्चन देखेंगे, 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 नेश्ट कॉश्चन देखेंगे निएश्ट कॉष्टन है ree last question देखंगे नेश़््ट कॉष्टन क्या है कि मह्धे प्र्थम जिला है जो बाय वमास से उर्चा को अलिकलता रितूल उससने बेतूल मुद्धेप्रुदेश काएंसे परफं जला है जो बायो माझ से उचा को अत्पादन करता है कौन से जा बेतूल जला नेश्ट कॉश्चन है कि ठाक और रणमस सिंग स्टेडियम किस सहर में इस्टेथ है तो ठाक और रणमस सिंग स्टेडियम है ये रीवाजले में इस्टेथ है कहा पर इस्टेथ है रीवाजले में नेश्ट कॉश्चन है कि अनुसुच जाती है S.C. की साक्षर्ट दर कितनी है? तो अनुसुच जाती है S.C. की साक्षर्ट दर है कितनी है? 66.16% है कितनी है? 66.16% है. नेश्ट कॉश्चन देखने कि कपिल धारजल परपात किस नदी पर इस्थित है? नर्मिदा नदीपर नेश्ट कॉस्चन है कि मद्द प्रदेश के किस नेता को नेहरू के मंत्री मंदल में भारत के तरती एवं बाद में रक्षा मंत्री बनाए गया था तो इसका राइट आंसर क्या है ओप्सन सी है के लासनात काड़ू नेश्ट कॉस्चन देखेंगे कि मद प्रदेश राज्यस्थापना दिवस प्रती वर्स एक नवंबर कुमना आये गया था और मद्द प्रदेश के गठन कप किया गया था एक नवंबर उनीस सो चापन को नेश्ट कॉस्चन है कि महिस्च्वर किसलिए प्रिसध्ध है साड़े उद्ध्यों के लिए यह वीविल को सही और महाम रत्य उन्जय रत्यात्रा के लिए महिस्वर प्रसद्ध है इसलिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा और संटी हो जाएगा और लब देवब नेश्ट कोश्चन है कि चंडी देवी का मेला कहां आउजित किया जाता है तो चंडी देवी का मेला प्रतिवस सीधी जिले में आउजित होता है कहां पर सीधी जिले में नेश्ट कोश्चन देखंगे नेश्ट कोश्चन कि मद्य प्रदेश का प्राचीन सहर दसपुर अब किस प्रदेश में स्थे थे तो मद्यप्रदेश का प्राचीन सहर दसपुर है यह बर्तमान में किस जली में स्थे थे तो यह मंद्यस और जली में स्थे थे कहां पर है मंद्यस और जली में नेश्ट कॉस्चन देखंगे नेश्ट कॉस्चन क्या है कि मद्य प्रदिस की संगीत राजधानी किस सहर को कहा जाता है, मेहर को संगीत राजधानी कहा जाता है, और यह कहां पर इस्थे थे, तो यह सतन जले में इस्थे थे नेस्ट कॉस्चन देखेंगे कि गिन्नोर गड़ का किला किस नंगर के पास इस थे थे तो जो गिन्नोर गड़ का किला है किस नंगर के पास इस थे थे तो यह भूपाल नंगर के पास इस थे थे तो मेधा पाथकर के साथ नर्मिदा बचाव आंदोलन का संबंध है किस से संबंध है मेधा पाटकर का संबंध नर्मिदा बचाव आंदोलन से next question देखंगे कि पेश बबाजी राधुतिये का जन्में किस जिले में हुआ था स्वरी यहां पर है पेशववाजी राधुतिये का जन्म किस क्ले में हुआ था तो इसका जो राइट आंसर है और संगी धार की क्ले में पेशववाजी राधुतिये का जन्म हुआ था नेश्ट है कि मद्य प्रदेश की सबसे पवित्र नदी कौन सी है तो नर्म दंदी को मद्य प्रदेश की पवित्र नदी माने जाता है इसके साथ ही नर्म दंदी को मद्य प्रदेश की जीवन रेखा कहा जाता है नेस्ट कोश्चन है कि बिक्रम अवार्ट किसे प्रदान किया जाता है तो जो बिक्रम अवार्ड है यह राज्य के बरिष्ट खलाडयों को प्रदान किया जाता है तो प्रोशाचरता कितनी है, तो section देखों कि बाला घाट नगर किस नदी परिस्थे थे तो तो बाला घाट नगर किस नदी पर इस्ते थे बेन गंगा नदी की किनारे इस्ते थे कौन से नगर बाला घाट नगर किस नदी की किनारे इस्ते थे बेन गंगा नदी की किनारे नेश्ट कॉस्चन देखेंगे कि मद्य प्रदेश के किस जले में अनुसुच जाती है SC की जन संख्या का प्रतीस सबसे ज़ादा है तो मद्य प्रदेश के किस जले में अनुसुच जाती है SC जाती की जन संख्या का प्रतीस सबसे अधेखें तो इसका जो राइट आंसर है, option एह दतिया जले में, अनुसुची जाती है, SC की जनसंख्या परसेंटेज सबसे अधेख है, next question देखंगे, next question क्या है, कि मद्य प्रदेश में कपास अनुसंधान के अंदर कहाँ पर इस्तित है, next question देखंगे, next question देखंगे, कि देवी एहलेवाई हूलकर अन्तराष्टी हवाई अध्डा का दूसर नाम क्या है, तो देवी एहलेवाई हूलकर अन्तराष्टी हवाई अध्डे का दूसर नाम क्या है, इसे हम एंदोर हवाई अध्डे की नाम से भी जानते हैं, next question देखंगे, कि जनगणणणा-2011 के नूसर मद्य परदेस की जन संख्या कितनी थी, तो जनगणणण-2011 की नूसर मद्य परदेस की कुल जन संख्या कितनी थी, 7.27 करोड़ो थी 7.27 करोड़ो थी Next question देखने कि बरगी परियोजना खालिस्थान दोरा भी नामे थै तो बरगी परियोजना का दूचर नाम क्या है तो बरगी परियोजना को रानी अवंती भाई लोधी सागर परियोजना भी कहते हैं Next question देखने और यह कहां पर है तो यहां जवलपुर जिले में इस्थे थे हैं Next question है कि साइं, Central, Regional, Central, Madhya Pradesh के किस सहर में इस्थे थे हैं तो साइं का जो छेतरी एकारयाला है किस जिले में इस्थे थे तो Sports Authority of India का जो छेतरी एकारयाला है तो निमलखहत्माया से कौन से जला है? जो चंबल संभाग के अंतरगत नहीं आता है तो जो अली राचपुर है यह चंबल संभाग के अंतरगत नहीं आता है क्योंकि इन दौर ज़िкой के अंतरगत आता है इन दोर समभाग के अंतरगत आता है Next question देखने कि मद्यप्रदेश की बिधान सभाव में अनुसूचे जन जाती या ST के लिए कितनी सीटे रिजर्ब की गई है तो मद्यप्रदेश बिधान सभाव में ST या अनुसूचे जन जाती के लिए जान जाता है तो सितंबर अक्टूबर माय को मद्यप्रदेश की दूसरी गर्मी की रूप में जान जाता है किसे सितंबर अक्टूबर माय को Next question क्या है कि होसंग अबाद सहर की स्थापना किसने की ती तो होसंग साय के दौरा ही होसंगबाद सहर की स्थाबना की गई थी नेश्ट है कि मद्द प्रदेश का पन्ना सहर किस कारण से प्रिसिद्ध है तो मद्द प्रदेश का पन्ना सहर है या किस कारण के लिए प्रिसिद्ध है तो यहाँ पर यहाँ हीरे की खाने पाई जाती है नेश्ट कोश्चन देखंगे और मद्द प्रदेश में सबसे अधिक हीरी का उत्पादन होता है भारत में नेश्ट है कि भूपाल के अब्दुललतीफ खान एक बिख्यात क्या थे तो भूपाल के अब्दुललतीफ खान क्या थे तो यह सारंग बादक थे क्या थे भुपाल की अब्दुल्लतीव खान हैं इनका सम्मन्द के सेहत और सारंगी बादक से इनका सम्मन्द है Next question क्या है कि निम्ले मेंसे कौन सा परेटन इस्थल गौलियर में इस्थित नहीं है तो निमलेखित में से कौन सा परेट निस्तिल गौालियर में इस्तित नहीं है तो जो जहाज महल है या कहां पर इस्तित है मांडू में इस्तित है ना कि गौालियर में जबकि गुजरी महल, जैविलास महल और मांसिन महल या तीनों ही गौालियर के किले में इस्तित है जबकि कि निम्न मेंसे कौन सा बन मद्य प्रदेश में सबसे अधिक पाए जाता है तो निम्लेखत मेंसे कौन से बन हैं जो सबसे अधिक मद्य प्रदेश में पाए जाते हैं कॉन से उस्न कटी बन दिए सुसक परणपाथी बन है कौन से उस्नbox भारत कि निम्लेकर भाति में से कौन साच्यत्र है जिसे अबंतिका की नाम से जाना जाथा है किसे उज्यन को Next question है कि निम्न मेंसे कौन सी महिला लोक माता के नाम से प्रसद्ध हैं तो अहल लिवाई होल करको लोक माता के नाम से जाना जाता है किसे अहल लिवाई होल करको Next question है कि मद्य प्रदेश का सुर्मा उत्पादक जिला कौन सा है तो मद्य प्रदेश का सुर्मा उत्पादक जिला कौन सा है तो जवल पुर जिले में सुर्मा उत्पादक जिला है कौन सा जवल पुर जिला है या सुर्मा उत्पादक जिले की रूप में जाना जाता है Next question देखंगे नेस्ट कॉश्चन है कि मद्य प्रदेश का एक मात्र आदी वासी खेल स्कूल कहां इस्ते थे तो मद्य प्रदेश का एक मात्र आदी वासी खेल स्कूल जाबु अजले में इस्ते थे कहां पर इस्ते थे जाबु अजले में मद्य प्रदेश का एक मात्र आदी वासी खेल हैं कि किस नुबल पुरुष्का विजिता खा जन्वस्थान अंध्य प्रदेस में हैं और राही मद्य प्रदेस के दोड़ा थे बच्पन भाचाव अंधूलन चलाय गया था वर वी नोबल प्रुष्कार से सम्मान किया जा चुका है नेश्ट है कि 2011 जन गड़ना के नुसर मद्य प्रदेश का बाल लेंगानुपात कितना है 2011 की जन गड़ना के नुसर मद्य प्रदेश का जो बाल लेंगानुपात है यह कितना है नेस्ट कोश्चन है कि तुलसी पुर्थिकार लोक और पारंपरक अधिवासी कला के छित्र में दिया जाता है इस पुर्थिकार के स्थाबना कब की गई थी? 1983-84 में तुलसी पुर्थिकार की स्थाबना की गई थी का? 1983-84 में नेश्ट कॉश्चन है कि निम्लेकत नदियों में ऐसे कौन यहमुना नदी में नहीं मिलती है तो निम्लेकत नदियों में ऐसे कौन सी नदी है यह यहमुना नदी में नहीं मिलती है जबकि सौन नदी का किसम में मिलती है तो सौन नदी यह गंगा नदी में मिलती है नेश्ट कोश्चन देखें कि भारत भारत भावन कहां इस्ते थे तो जो भारत भावन है ये भोपाल में इस्ते थे और इसका निर्मण से मुख्यमंत्र कौन यह तो गोविन नारणय सी नेश्ट कोशचन देखें, नब जीवन इंदोर से 1915 में शुरू किया था, यह क्या था, तो नब जीवन यह एक मासिक पत्रिका थी, और इसका। रकाशन, 1915 में अंडर जिले से हुआ था Key Hin 1. o निव nella 시청 में कि निम्ले खित्में से कौन से वर्स भोपाल जिले को सी भ Kenya जिले से लग्हिआ गया था तो निम्ले किस वर्स भोपाल जिले को सिथिख हुर जिले से प्रितक किया गया था क्योंकि 1972 के पहले भोपाल, सीह और जिले के अंतरगात एक प्रमुक तहसील हुआ करती थी Next question देखेंगे मध्यप्रदेश के किस जिले में गैहुं का सबसेधी उत्पादन होता है नेश्ट की बारना बांध कहां इस्ते थे थे जो बारना बांध है यह रायसेंजली में इस्ते थे कहां पर है रायसेंजली में इस्ते थे कौन सा बांध जो बारना बांध है यह कहां पर इस्ते थे रायसेंजली में mist है कि मद्य प्रदेस में कितने अभ्यारण है तो बरतमान इन्द्य प्रदेस में 31 अभ्यारण है क्योंकि मद्ध्य प्रदेस में सबसे अधेक अनुसुची जन जाती जन संख्या पाई जाती कितनी पाई जाती 21.31 तो इसका जो राइट आझर है, जी वाजी विशुद दयाला इंडौर मिस्ते थे, देवी एहलय वाई विशुद दयाला इंडौर मिस्ते थे नेस्ट कॉस्चन देखेंगे कि मद्य प्रदिस लोकसिवा आयो क्या है तो मद्य प्रदिस लोकसिवा आयो क्या है तो यह एक सुतंत्र निका है क्या है मद्य प्रदिस लोकसिवा आयो यह एक सुतंत्र निका है और इसका मुख्याला कहा पर है तो इन दौर में इसका मुख्य रहेगा यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सस्काइब कीजिए मिलते हैं इस वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद